कॉंग्रेश पार्टी राम राम सुख अखिल भारतिय कॉंग्रेश कुमेटी के बाड़ में लोकसबा से उमीदवार भाई उमेजा राम जी बेनिवाल सम्मानित मंच बुजरगणों नौजवान साथी आज सबसे पहले तो मैं बाबा साथ भीम्राम अमेटगर जी को सबस्त नमन करता हूँ आज का दिन 133 वी उनकी जैनती है जिस तादाद में आप लोग यहां आज मौजूद हो इस धाड़ा सर की पुन धर्ती के उपर पंचायत तो दो गई है पंचायते बनी भी बहुत हैं पंचायत समित्य भी बनी है और बड़े भाई और छोटे भाई इस आप से दालासर ही है वो अपने आप में यह संकेत और संदेश दे रही है कि 26 तारीक को यह क्या होने वाला है यह करोड़ों रुपए खर्च करकर दुनिया को बताने का जो पिछले दिनों के अंदर बाढ़ मेर और बाढ़ जो चीजे हो ली है वो नहीं दिखाना चाहता हूं कि अजारों की तालाद में यह मैं थेवे लोगों के अंदर से मुस्किल से मंचपर मैं टेवे के लावा कोई पास दस लोग होंगे संजारों की सेंख्या के अंदर से लिए आप लोग आई हो चतिस कौम आई हो आपको तया जिन से मेरे धनिवार देना जो इसले नों विदान समा के चुनाव होएं और सिविदान समा चेतर से जो विदाइक चुने के जो आप सम लोग से निवेदेन है कि यह जो 18 पंचाइते आपकी चौटन के अंदर एक वार में आपने किसी पंचाइत के अंदर उनको देखाया दे दे ला पुरी पंचाइत समेथी में अदरिशाब बुल एक वार में यह आने कि उनको फुर्सक नहीं थी पुरी पंचाइत समेथी के लिए और दुनिया को बतारे हैं क्या बतारे हैं वह सब आप लोग को पर दे जो उनके पीछे से जैसे नरंदर मोदी जी को बताया ज्यादा है और नरंदर मोदी जी वह की वह बात बासन में करते हैं नरंदर मोदी जी जब बासन देते तो उनके सामने एक पहली प्रोंक्त देता है जिससे वह पढ़कर और भासन देते हैं वह सामने हैं उनका स्वागत करते हैं पर उनको दन्यवाद देने जैसा नी छोड़ा जो बोलें नरंदर मोदी जी ने यह मुझे अफ्सूर से कोई महमान आता है तो आपन स्वागत करते हैं यह हम लोगों के थार की पनंपला है और जाते हैं जब उसको अपन शुक्री आदा करते हैं धन्यवाद के जिका नरंदर मोदी जी ने शिरुब ओड़ा कि हमारे इस नामदान जी डौक्या की दर्तिपद अब्दुल्हादी जी की धर्तिपद विर्दीचंजी जै कि बाबा साथ भीम्रा मुमिट कर जी भापिस आजाएं नरंदर मोदी जी बाबा साथ के बाबा साथ भीम्रा मुमिट कर जी इस देश के हैं यह मैं आज इसे धार की धर्ति से धारासर से नरंदर मोदी जी आपको कह रहा हूँ यह आपने गलती करी है और इस गलती के लिए हमारी दर्ती धार की दर्ती बार्ड मेर का इस्तुमाल किया है तो जिस तरह से आपने किसी बिल के संदर में देश से मफ़ी मांगी थी आपको देश से मफ़ी मांगने के हो सकता है कि बार्ड मेर की तरह के अंदर आपने इस तरह की बात कि आप सिरफ रिष्टा राजदिती का जोड़ना चाते हैं वोटों का रिष्टा ना हो जोड़ना चाते हैं कि मैं या बाड़ मेर के अंदर बहुत आया गया मुझे यह मैसूर सोता नरंदर मोदी जी आप आज कल गुजराट से भी बहुत दूर चलेगे का हाँ वो पता नहीं कि सिर्फ राजस्तान के नहीं गुजराट में बाबा राम देव जी के बहुत अनुवाई है लगखो करोडों लोग बाबा राम देव जी के इन शड़कों के उपर से बाबा के भगत लोग आते हैं कि जितने राजस्तानी हैं उतने कि उतने गुज्रात से भी आते हैं उन बाबा साभ Hey आ के संदर्न में यह बातא है बाबा रामदेंजी के बारे मैं जो आप राज दितिक तौर्ए उपर बाबा के निया आप ने जो बते करी किया वह बात ने की यह जगह थी काश्मीर के अंदर जिसे शीव विदान सभा की काश्मीर के अंदर पैदा हुए वे हमारे बाबा रामदेश जी दुनिया के सब के बाबा रामदेश जी को उन्होंने बातों ही बातों के अंदर जो टैली प्रॉम्टर के अंदर लिखावाता पहुचा दिया कश्मी अपर केलते में अपने हाप इसान Also जुड़ाू नहीं है यह किसी ने सवाल थोड़ी 20 सवाल हमलुको Story ने नहीं ों की उसक्रार कोरद नहीं हुए?」 किसानों के हाम्ना नी दुगनी किसानों के हान्ना दुगनी हुई दो जार नौ से चोधा तर बार्ड मेर के अंदर क्या हर परिवार की इस्तिती थी मैंने बताई लुजार नौ के अंदर बार्ड मेर का हर परिवार सबसे पहले रहते हैं वो हमारे ग्राउं रहते हैं और इस देश की रख्षा कोई करते हैं तो बार्ड में के सरद के ग्राउं करते हैं अगर सबसे पहले किसी को सहीद होने की जुरूत पड़ती तो आपने खुने में उल्लेक किया साइद भी करा वह बार्ड में जिले के वह अलग बात है कि आज हमाने बार्ड में जिले के अजारो लगो नौजवान सैनिक बनने चाहते हैं और इस देश के लिए अगर वह सहीद की सहादत देंगे तो आने वाले समय के अंदर उनको सहीद का दरजा नरंदम हो दीजी आप नहीं दोगों यह फैस्ट का आपने किया जो आज सेना के अंदर जो भड़ती हो रहे हैं आज अगनी वीर के मर्द्यम से देश के लिए कोई सहादत हमारे परिवार का कोई नौज किया दस साल का लिखा जो खा आपने पिश्रा जिला योजदा के मद्यम से जो हमाने 42 कलोर रुपे हैं साल को मिलते थे वो पैसा आपने रूख दिया बाड़ में जिले का प्जास कलोर रुपे से जादा बी-ए-डी-पी का पैसा मिलता था वो रूख दिया प्रान की जनता की ताकर से पिछले पाथ सालों के अदर राजस्तान सरकार में वह धैसों तक की अबादी की सड़के सुखित करी और राजस्तान के अंदर सबसे जड़ा काई सड़के स्विकित हुई तो वह बाड़ में जिला था सड़के स्विकित करने था लंग बाड़ जमारा हक अरदीकार था दस सालों के अंदर प्रदान नंती सड़क राम योजणा की सड़के रिपेरिंग होना वह पर रदीकार भी आपने नहीं दिया प्रदान नंती नंदम होना ची जबात कर चिकर आपने लिए इस बात के यह विदाहिक मौदे ने का का अपनी बात जोड़ दी विदाहिक मौदे जी आप विश्विध्याने के देख्ष थे उस वक्त आपने विश्विध्याने के छात्रों के लिए क्या किया आपको यह लिखा लिखा जो का बाड़ में जैसल में के लोगों के बीच में लेना चाह विदाइक काल्यकालता उसमें आपने क्या किया वह बात नी करी है आप बात बनाना चाहते हो एक कहां भी करना चाहते हो दो हैंड़ पुंप की गलती आपकी और इस बात का बतंगर आप बना लें वह गलती क्या कि आपने खुटने यह बहुत परचाट परशार करें अग्मारों में सोचल मीडिया में मैं पदियात्रा करूंगा आप सब लोगों को पता हैं पदियात्रा तो अलग बात इस इलागे में तो जाकर भी नहीं देखा इन पंचाही तो मैं देखा हुई तो कि यह रामसर वाले बैठें पंचाही समेथी रामसर केंदें कितने आई इंसर पूछ लुट है और जीशिगा के जिन गाओं में गई व्यूश से री बनाने के लिए वह से जो उन लोगों ने अपने लिए हैंपन बंगे जो नोने वो उसके लिए एप्लिकेशन दी वह तो कम से कम विधाइग मौदे आप सरकार तक पहुचा देते हैं वह भी नहीं पहुचा ही गई है शिरफ दो हैंपम्प मांगे मांगें दो हैंपम्प इससे ज्यादा और क्या शीव की जनता से उनकी रूची रही है यह सवाल है सवाल का अगर वह जुमेवारी से को जवाब द देए शीव की जनता को देए शीव की जनता का दीकार है आप यह बात करें कि महाबारत पांज गाव में हुई का माबारत के मुल्य नीती थी नियत और आप उस अपनी नीती नियत और मुल्य को माबारत से चोड़ रहे हैं जब पानी की समस्या थी पानी नहीं आ रहा था एक दफ़े भी आपने विबाद वालों के पांच जाकर समस्या क्या है वो जानकरी अशिल की जो मां मौनगड बार्डमेंट की रिफ्ट कैनल के संदर में नहीं कि उसमें रीन नी बन रही थी उसके जमीन के पर हकीकत के जनप्रति नीदी चाहिए यह लीज की दिन्या में उमेने राम बैनिवाल जैसे जनप्रति नीदी चाहिए यह आपको टैकर जड़ से जड़ावां दारी में पैदा होकर संदर्च से पांस्टेबल बना और हमें गर होना चाहिए हमारे परिवार का अपने बलबूते पर अ सब्सक्राइब बना कोई आई पीएस के एस्पी बड़ा नहीं होता और कॉंस्टेबल छोटा नहीं होता है यह मारी सोच बड़ी और छोटी है कि कोई कॉंस्टेबल हो गया तो छोटा हो गया और कोई स्पी ऊगया आई पीएस होगे तो बड़ा है इस देश पेंदर मज्दूर चोटा और यह पुंजी पती बड़े जिसकी भी शोच के बनाए't वह जो हम लोगों के पश्तक्रीफ के अंदर कौन घड़ा रहा जिट सागे लिए कौन घड़ा रहा जिक्सा की किसने बाद करी कि उमेदाराम वेनिवाल ने बाद कि हमें पैट देने के वह सकता नहीं है यह उमेदाराम बैनिवाल का शिक्षा के दर योगदान अपने आप कहता है कि उमेदाराम बैनिवाल को शिक्षा से लगा हुए है उमेदाराम बैनिवाल शिक्षा चाहता है जिसे सब्सक्राइब कर सकता था उन्हें इस्तिमाल नहीं कि जब करोना आया तो करोना के वक्त के अंदर ये दोनों के दोनों उमीदवार करोना के वक्त के अंदर बाड़ मेंके लोगों के वीच में नी थी उमिद अराम बेनी वाल लीले बनाने लीले बनाने दो कमी रखनी ने तो कोई एक हदी की दीन की लील भी बता दे की जब तिंडी यह निविदन है यह अपनी मजबूती की बात करें उनके पास ताकट किसकी है उनके पास लोग हवाई जार्ज में उड़ कर आएंगे पर हवाई जार्ज में उड़ने वालों से बड़ा इस लोग तंते के ने ताकतवार होता है जो अपने आप, अपने सादन से हमारे पाथ 26 तादी को आईगा, वो मजदूर बड़ा, बड़े बड़े शेट, वो लोग आपस में लड़ा आ रहे हैं अपन लोगों को, इस चुनाव के इंड़े जो जाती का जहर बोल रहे हैं, मेरा निवे दन है कि आप इसको देखुआ, हिंदू, मुस्लमान जो करवा रहे हैं, जाती को जाती से लड़ वा रहे हैं, दरम के बीच में समझ जश्रफडर पैदा करने के लिए, एक वोने के लिए कराये ने आपने आपने बीच में विविवाद करकर और अया है। इस आदे से इसकी बात को थोड़ी ठंडी रखो जब इसको वोट पढ़ जाएगो उसके बाद इस आदे से इसकी बात को मजबूर्ट इसको चाहिए लोगों को चाहिए अच्छी संदान नहीं तो जब होती जिस दिन बाबासाब भीम्राव मेंटकल जी के नाम से होस्टल का फैसला हो चुका वे लोगजी की बात कर रहे हैं मो लोगी के नाम से होस्टल का फैसले के कैंदर कुछ किया नहीं किया अपर उनको बैलिपाल्वाल आप लोगों को रिष्चा ने को कर दो हैं यह आपको है वोडिंगों बोटा के सोदा करके साथमें रहना है या उमेदाराम जो आपने परिवार कांतारा इनके साथ मेरा मुझे आशा की रिशॉस तो समय काफी हो गया है कि बाकि बख्या में काफे जिन बाद परिवार के वीच परिवार एक जूट रहेगा हम सब लोगों का भजा होगा हमारे लिए हम बाद में यह मंच पर बैठे में बाद में और यह जनता पर इस जनता ने हमें बनाया हमने इस जनता को नहीं बनाया तो इनके लिए हम लोगों को जटकर मजबूती से एक जूट होकर और 26 तारीक तब उमेदाराम भैनिवाल को संचन में कैसे बहुचा इसके लगा दूसरी कोई बाद अंद मैंने एक और बात करना चाहता हूँ मेरी बात को आज रिकॉर्ड करने ना कि जो नतीजे आएंगे इस वाद लोकसबा के वो बड़े चौकाने वाद आएंगे एक उमेदाराम भैनिवाल पचास एंपी के साथ में नीव बैठेगा वो संख्या जो मेराम भैनिवाल के साथ संसथ की होगी मैं दुनिया को बताना चाहरो है धारसर के धर्ती के उपर कि वो बहुत बड़ी संख्या होगी कि देश मन बना चुका है देश मानश बना चुका है कि कितनी बड़ी के अंदर इस कॉंग्रेस पार्टी की और इसके गंडबंदन की सरकार बनने जारी है धन्यवाद जैहन प्रांग